Hello everyone, welcome once again back to my channel that is Science with Aish. तो आज हम एक अलग लेसन प्लान देखेंगे कि कैसे बनाते हैं, जिसका नाम है micro lesson plan. जैसे कि हमने पहले मैक्रो बनाए जो 30 टू 45 मिनट्स के होते थे क्लासरूम में, अब करेंगे हम माइक्रो। जैसे कि माइक्रो की मैंने पहले भी वीडियो डाली थी कल ही, जिसमें मैंने बताया था कि जो माइक्रो होता है उसमें पाँच स्किल्स यूज़ की जाती हैं। तो हम micro lesson plan बनाएँगे, तो उसमें हम स्किल यूज़ करके उस लेसन को बनाएँगे। तो स्किल्स जैसे कि आपको मैं पहले फाइल दिखा देती हूँ थोड़ी सी, कि पहली स्किल होती है स्किल ऑफ इंट्रोडक्शन, कि हम एक topic लेंगे और हम इंट्रोड्यूस करेंगे उस topic को, उससे रिलेटेड बनाएँगे और उसका एक रेटिंग स्केल बनाएँगे, उसके दो कैसे बनाएँगे वो मैं बता दूंगी। उस और एक दूसरा लेसन प्लान बनाएँगे अलग topic लेके, वो भी सेम इंट्रोडक्शन वाला, बट उसका फॉर्मेट भी अपना अलग से है। ये इंट्रोडक्शन वाले दो हो गए। उसके बाद हम सेकंड स्किल यूज करेंगे एक्सप्लेनेशन वाली। स्किल चेंज हो जाएगी, फॉर्मेट चेंज हो जाएगा, but the only thing remains the same is the topic. याद रखना, कोई भी दो topic जो आप स्टार्ट करोगे उसको ही यूज करके आप वो 10 micro lesson plan बनाएंगे, topic चेंज नहीं कर सकते। और ऐसे ही फोर्थ वाला आप देख लीजिए, वही जो topic सेकंड में लिया था उसका ही हम एक्सप्लेनेशन में बनाएंगे। मीन्स ऐसे ही हम चेंज करते जाएंगे, विद एग्जाम्पल वही topic लेके चेंज करते जाएंगे। तो हम आज सिंपल एक छोटा सा देखेंगे पहले skill of introducing a lesson. पहला micro lesson देखेंगे। इसका पैटर्न मीन्स इसकी सीरीज नंबर के अकॉर्डिंग मैं वीडियो बना दूंगी, आप देख लेना, आपको पता लग जाएगा आपको किसको कहाँ पे बनाना है, फर्स्ट नंबर पे, सेकंड नंबर पे, तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो पहले आ जाएगा skill of introducing a lesson, कि हमने लेसन को इंट्रोड्यूस करना है जो आप topic ले रहे हो। ऊपर वाला फॉर्मेट एज इट इज रहेगा, PT roll number, subject, topic, date, class and duration. इसमें क्या होगा, the thing is तीन कॉलम्स बनेंगे। जैसे हम इंट्रोड्यूस करते हैं कि हमने पढ़ाना है, तो हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं उस चैप्टर को। चैप्टर है light and reflection of light. जैसे कि पहले good morning students, pupil activity में कि बच्चों ने कैसे रिएक्ट किया। पीटी कुछ क्वेश्चंस पूछेगा, जैसे वो प्रीवियस नॉलेज टेस्टिंग करते हैं हम मैक्रो की, बस वही चीज़ यहाँ पे बनानी है, मुश्किल कुछ नहीं है, बस इसको ऐसे ही बनाना है। यहाँ पीटी एक्टिविटी, यहाँ प्यूपिल एक्टिविटी, ये सीरियल नंबर आ जाएगा। उसके बाद अनाउंसमेंट ऑफ द topic, कि जो पीटी होगा वो topic अनाउंस कर देगा कि हम डिस्कस कर रहे हैं reflection of light. Means chapter introduce कर दिया आपने, अब सारा चैप्टर नहीं लिखना।
आपने बस जितना पढ़ा दिया, समझा दिया, वो जस्ट इंट्रोडक्शन थी बिकॉज़ आपने सिर्फ इंट्रो देनी थी, उस अकॉर्डिंग बना दिया। तो आपने ये टेबल बनाना है, रेटिंग स्केल जिसको कहते हैं। रेटिंग स्केल में जो इंट्रोडक्शन वाली रेटिंग स्केल है वो अलग है, सब स्केल की रेटिंग स्केल्स अलग है, तो प्लीज़ उसको ध्यान से लिखना। मीन्स यहाँ पे डिज़ायरेबल बिहेवियर आ जाएगा कि प्रीवियस एक्सपीरियंस क्या था सब पुपिल का, उस अकॉर्डिंग रेटिंग स्केल होगा। डिवाइस कितनी अच्छी से यूज़ किया, यहाँ पे रेटिंग स्केल मतलब रेटिंग्स उसके अकॉर्डिंग दी जाएगी पीटी को, ठीक है। कंपोनेंट्स में अनडिज़ायरेबल बिहेवियर, ये दो चीज़ें लिख देनी है, उसके अकॉर्डिंग रेटिंग स्केल दे देना है कि अच्छा था कैसा था, सिक्स तक उसकी रेटिंग स्केल है। ये आपको बनाना है। आई होप ये पहला micro lesson plan आपको क्लियर है क्या बनाना है। बस इसमें इंट्रोडक्शन ही देनी है, नो रिस्पॉन्स पे आके रुक जाना है, topic अनाउंस कर देना है, और ये सारा सेम ही रहेगा, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, science हो, मैथ हो, एसएसटी, इंग्लिश, ये सब रेटिंग स्केल सेम रहेंगे। आज ये माइक्रो लेसन वन की है, next video micro lesson two आ जाएगा, तो प्लीज़ ध्यान रखना कि वो skill of introducing a lesson ही होगा। वैसे तो मैं मेंशन कर दूंगी उसमें। So once again you can see. I hope this micro lesson of introducing is clear to you. Thank you very much.